Question Number 13, इसके दो पार्ट्स हैं, दोनों पार्ट्स ही इनइक्वालिटीज़ के रिलेटेड हैं। देखें इनइक्वालिटी लगी हुई है, इनइक्वालिटी लगी हुई है, इक्वल का साइन नहीं है, लिहाजा थोड़ा सा डिफरेंस है बाकी तमाम एक्सरसाइज से इनका। और इसको पढ़ते हैं, पहले क्वेश्चन नंबर वन, पार्ट वन कर लेते हैं। Two raised to power n is greater than n, और ये क्या है, for all values of n belonging to N natural number. आसान सा सवाल है। देखें पहला स्टेप क्या होता है हमारा Induction में कि n is equal to one लिया जाता है और इसके इस इक्वेशन में डालें तो ये हो जाएगा two raise to power one is greater than one. Two raise power one की वैल्यू होती है two which is greater than one, तो ये तो ट्रू हो गया, पहला स्टेप ओके हो गया। स्टेप टू हमारा क्या होता है, n is equal to k लिया जाता है, एज्यूम किया जाता है, तो ये हो जाएगा two raise to the power k greater than, यहाँ पे भी n की जगह k लगेंगे तो ये हो जाएगा k। तो ये हम लोगों ने एज्यूम किया है और इसको हम कह देते हैं इक्वेशन ए। अब स्टेप थ्री हम लोगों ने करना है और उसमें हम लोग n is equal to k plus one लेते होते हैं, तो n equal to k plus one ले लेंगे तो ये हो जाएगा two raise power k plus one greater than k plus one. अब हम लोगों ने ये चीज़ कैसे लेकर आनी है, कैसे अचीव करनी है, इसको हम कह देते हैं इक्वेशन बी। और इसको अचीव करने के लिए हम लोग स्टेप टू से Induction करके आगे आएंगे और ये स्टेप टू की इक्वेशन है। अब इसका हम क्या करें कि ये इस शक्ल में आ जाए, सोचने की चीज़ है। सबसे पहले तो इसकी लेफ़्ट हैंड साइड को देखें इनइक्वालिटी की, टू रेस पावर के है, अगर two raise power k plus one बनाना है तो इस लेफ़्ट साइड को हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, बाय टू, और अगर लेफ़्ट साइड को मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो राइट को भी टू से करेंगे। तो चलें इसको मल्टीप्लाई करते हैं टू से, लेकिन टू को कहाँ लिखेंगे, लेफ़्ट साइड पे या राइट साइड पे? देखें इसके राइट साइड पे लिखेंगे, मल्टीप्लाई तो करते हुए लेफ़्ट साइड पे भी लिख सकते हैं, लेकिन चूँकि हम लोगों ने अल्टीमेटली ये शक्ल लेके आनी है तो हमारे लिए आसानी रहेगी। तो two raise power k into two greater than, अब इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे राइट साइड को, तो ग्रेटर देन टू के, यहाँ पे आ जाएगा two raise power k plus one. और यहाँ पे हमें क्या चाहिए, हमें तो चाहिए के, तो इस टू के को हम अलग अलग कर लेते हैं, के प्लस पे के कर लेते हैं। और अभी हमें क्या चाहिए, राइट साइड पे प्लस वन आना चाहिए। तो अगर हम लोग अपनी तरफ से प्लस वन लिखें तो माइनस वन भी अपनी तरफ से लिखना पड़ेगा। अभी देखें आप इस इनइक्वालिटी को, इसके अंदर आपके पास काफ़ी सारी चीज़ें करीब आ चुकी हैं। Two raise power k plus one आ चुका है, के आ चुके हैं, प्लस वन आ चुके हैं, ये के और माइनस वन एक्स्ट्रा है, तो हम लोग इस तरह करके लिख लेते हैं कि लेफ्ट साइड पे के प्लस वन और राइट वाली साइड पे अनवांटेड चीज़ें लिख लेते हैं के माइनस वन। अब इस क्वेश्चन का वो इंटरेस्टिंग स्टेप है जो आपको समझना है, रिलेट करना है आपने। देखें अगर नाइन है, ये फ़र्ज़ कर लें कि नाइन है और ये ग्रेटर है देन थ्री, इसको थ्री समझ लें, plus two, nine is greater than three plus two, तो हम इसको ये भी तो लिख सकते हैं कि nine is greater than three. तो इसको अगर हम यूँ लिख लें टू इस पर k plus one is greater than k plus one, तो ये देखें कि आपकी डिज़ायर्ड स्टेप थ्री के अंदर जो Induction स्टेप है वो कंप्लीट हो गया है।
Part two की तरफ चलते हैं। N factorial is greater than n square for every integer n greater than or equal to four. ये भी आसान सा सवाल है। स्टेप वन में हम लोगों ने क्या करना है, n is equal to four लेना है, वन नहीं लेना, उसने बता दिया है। एक तो ट्रिक ये है इस सवाल की। तो अगर फोर लेंगे तो ये हो जाएगा four factorial greater than four square. Four factorial की वैल्यू क्या होती है, four multiply by three multiply by two multiply by one. और ये एन स्क्वायर की वैल्यू क्या लिखेंगे हम, फोर की स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटीन। अब इसको मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास वैल्यू आ जाती है twenty four, which is obviously greater than sixteen. तो पहला स्टेप तो हमारा ओके हो गया। स्टेप टू में हम लोगों ने क्या करना होता है, एज्यूम करना होता है कि n is equal to k है, तो ये हम लोग लिख लेंगे k factorial greater than k square. इसको हम लोग कह देते हैं इक्वेशन ए। तो ये स्टेप भी हमारा ओके हो गया फॉर के ग्रेटर देन और इक्वल टू फोर, ये ज़रूर लिख लेना है। Step three, for n is equal to k plus one, क्या होना चाहिए, k plus one whole factorial greater than k plus one whole square. अब इस तक हम लोगों ने पहुंचना कैसे है, इस तक हम लोगों ने पहुंचना है स्टेप टू की इक्वेशन के थ्रू, जो कि इक्वेशन ए है। ज़्यादा इसको हम कह देते हैं इक्वेशन बी। तो इक्वेशन ए से हम लोगों ने यहाँ पहुँचना है। अब यहाँ से यहाँ तक कैसे पहुँचा जा सकता है, के फैक्टोरियल को किसी चीज़ से मल्टीप्लाई करें कि k plus one whole factorial बन जाए। मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, के प्लस वन से। ये देखें, ये इक्वेशन मैंने दोबारा नीचे उतारी और अभी इसको मल्टीप्लाई करेंगे के प्लस वन से दोनों साइडों को। क्यों, के प्लस वन मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, के प्लस वन फैक्टोरियल बन जाएगा, जो लेफ्ट साइड पे हमें चाहिए। ये कैसे हो रहा है ये मैं आपको समझाता हूँ। जब लेफ्ट पे के प्लस वन से मल्टीप्लाई किया तो राइट पे भी के प्लस वन से मल्टीप्लाई करना है। अभी इसको देखें, ये मैंने क्यों किया है। देखें हमारे पास समझें कि सिक्स फैक्टोरियल था जैसे ये, तो सिक्स फैक्टोरियल को अगर सेवन से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हमारा बन जाता होता है सेवन फैक्टोरियल। हमारे पास देखें ये समझे सिक्स फैक्टोरियल था, हमें चाहिए क्या सेवन फैक्टोरियल, यानी k plus one whole factorial. तो हमने के फैक्टोरियल को मल्टीप्लाई कर दिया के प्लस वन से। ठीक है, उम्मीद है इस रिलेशन से आपको समझ आ गई होगी। अभी आगे चलते हैं, ये बन गया k plus one factorial greater than k square into k plus one. अब एक और इंटरेस्टिंग स्टेप, ये के स्क्वायर आप देखें, और के स्क्वायर ग्रेटर देन होता है के प्लस वन से for all values n greater than or equal four हम लोग देख रहे हैं। तो ट्राई करके देख लेते हैं, क्या k square k plus one से ग्रेटर होता है। देखने से ही पता लग रहा है four square will be greater than five, four square will be greater than four plus one, यानी sixteen is greater than five. तो अगर के स्क्वायर की जगह के प्लस वन लिखा जाए तो वैल्यू और छोटी हो जाएगी। ठीक है, इसको हम यूँ लिख लेते हैं कि के स्क्वायर की जगह लिख लें के प्लस वन और ये k plus one as it is. तो अब देखें ये बड़ी वैल्यू है और ये छोटी वैल्यू है, इसलिए हम इस इक्वेशन को इस तरह रिलेट कर सकते हैं जैसे a is greater than b greater than c। तो इस सूरत हाल में हम लोग लिख सकते हैं a is greater than c।
ठीक है, लिहाजा ये वाला स्टेप हम लोग हटा देंगे इसको। K plus one whole factorial is greater than k plus one into k plus one. और ये आप देखें कि ये k plus one into k plus one से हमारे पास राइट हैंड साइड पूरी आ रही है k plus one whole square. तो हम लोग लिखते हैं k plus one whole factorial into is greater than k plus one whole square. तो ये हमारे पास आंसर पूरा हो गया। इस स्टेप को एक दफ़ा दोबारा समझ लें। K square into k plus one हमारे पास था, के स्क्वायर की वैल्यू ग्रेटर देन होती है के प्लस वन, और चूँकि हमें आंसर हम लोगों को चाहिए था k plus one whole square, हमारे पास ये आ चुका था, तो हमने इस के स्क्वायर से जान छुड़ानी थी, तो हमने लिख दिया कि it is greater than k plus one into k plus one. तो a is greater than b greater than c, इसका मतलब है a is greater than c, तो ये चीज़ ट्रू है और यही हमारा आंसर है।
Study with me, a learning experience.